गुट बॉर्निंग फ्रेंड्स मैं डॉक्टर वीके मिश्रा फ्रॉम गेस्टो लिवर हॉस्पिल स्वरुपिंगर कानपूर एड़ आउटसेट रिक्वेस्ट ये साइंटिफिक चैनल है ये साइंटिफिक डेलिबरेशन है मैं आप से रिक्वेस्ट करूँगा इस चैनल को सब्स्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें आज मैं बात करूँगा एसेड रिफ्लक्स के बारे में जो एसेड रिफ्लक्स है have a very common problem जब मैं एसेड रिफ्लक्स की बात करता हूँ इसका मतलब यह कि खाने की थेली से acid चलके आपकी खाने की नली में आ जाता है वापिस चला जाता है फिर खाने की नली में आता है वापिस चला जाता है जो acid चलके खाने की नली में आता है वो बहुत सारे symptoms लेके आता है लेकिन उसमें जो सबसे important symptom is कि सीने में जलन होती है कट टिकटी डखा रहें आती हैं या regurgitation water brush होता है तो acid reflux is a very common problem तो क्या acid reflux जब भी आपको होता है आपको तुरंती डॉक्टर के हां दोड़ना चाहिए शायद नहीं जो routine acid reflux है उसके लिए आपको डॉक्टर को consult करने की जरूरत नहीं है लेकिन उस ग्लक्षमन रिखा को आपको कब डॉक्टर को consult करना चाहिए अगर आपको acid reflux है तो डॉक्टर को कब दिखाएं इस बारे में बात करूँगा मैं आपको कुछ facts को समझे कि अगर occasional आपको heartburn हो रहा है तो आपको सिर्फ OTC medicine लेनी है आपको कुछ entacet use करने है या कुछ sodium bicarbonate, ino इस तरह की जो च आप dietary change करेंगे, आपके खाने की quality, खाने की amount उसको ठीक करेंगे तो यह समस्या चली जाएगी अगर यह जो आपको रेगुलर्ली परिशान नहीं कर रही है आपको कभी कभार होता है तो आपको डॉक्टर को तुरंत जाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन किसी दूसरी problem के लि तो उन्हें बताएं कि मुझे बीच में acid reflux होता है ताकि अगर डॉक्टर समझते हैं तो आपके जो regular medication है उसमें acid reflux की भी कुछ medicine जोड़ी जा सके इसका मतलब यह है कि कभी कभार होता है तो OTC medicine लीजी कभी कभार से ज़्यादा भी हो रहा है आपको परिशानी लगती है तो भी ज़्यादा दिक्कत अगर नहीं है तो आपको जाने की जरूरत नहीं जब आप regular visit पे जाएं तो अपनी समस्या बताएं लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका acid reflux हफते में कई बार होता है अगर कई बार होता है तो आपको डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है त पुल्टियां बहुत ज़्यादा हो रही है आपको बहुत forceful vomiting होती है अगर आपको still food vomiting होती है in the sense के सवेरे आपने कुछ खाया रात में vomiting हुई तो वो निकल रहा है आज आपने सवेरे कुछ खाया कल vomiting हुई उसमें निकल रहा है तो intractable vomiting, forceful vomiting, still food vomiting अगर ये ऐसा हो रहा है तो ये warning sign है डाक्टर को तुरन दिखाएए अगर आपको जो vomiting है उसमें आपको blood दिखाए देता है, large amount pit या wild दिखाए देता है, yellow material या आपकी जो vomiting है वो काफे ground color की है तो आपको अपने डाक्टर को तुरन दिखाने की जरूरत है अगर आपको ऐसा लगता है कि acid reflux के अला इकत होती है, breathing trouble है तो आपको अपने डाक्टर को दिखाने की जरूरत है इसके अलावा अगर आपको लगता है कि रात में आप जो खाना खाते है वो आधी रात में पलट-पलट के गले में आता है, nocturnal symptoms आते हैं तो डाक्टर को consult करिए अपको लगता है कि जो खाना और acid औ इसे हैं जिनके लिए आपको डाक्टर को दिखाने की जरूरत पड़ती है, लेकिन मोटे तोर पर इन चीजों को समझनी की जरूरत है कि जो acid reflux है is a very common problem, यह इतनी common problem है कि घर में वास्तों में इसे आप treat कर सकते हैं, आप diet में change करेंगे, आप अपनी lifestyle में change करेंगे, आप O diet इसे पर depend करती है, diet में क्या लिया है आपने, अगर आपका जो acid reflux है, approximately दो बार से ज़्यादा हो रहा हफते में या बार बार हो रहा है, इसका मतलब यह है कि यह chronic हो गया है, अगर chronic हुआ है तो इसको consultation की जरूरत है, इन consultation के अलावा अगर जरूरत हुई, तो इसके लिए investigation and treatment की जरूरत है, क्योंकि अगर यह बार बार acid reflux हो रहा है, दो बार से ज़्यादा हो रहा है एक अपते में, इसके possibility इस चीज़ किया है कि acid यहां आके, खाने की नली को damage करेगा, GERD करेगा, इन problem करेगा, अगर हम treatment की बात ध्यान से देखें, तो जो OTC medicine है, वो short term के now, क्योंकि chronic जो reflux है, अगर लंबा चलता चला जाएगा, तो यह आपकी quality life को गलबल करेगा, आपकी socializing को affect करेगा, आपकी नीन को गलबल करेगा, तो दूसरे दिन का जो पूरा day है, उसको disturb करेगा, apart from medicines, यह बात सही है, कि जो reflux है, उसके लिए बहुत सारे alternative treatments available हैं, तो alternative treatments available हैं, permanent solutions available हैं, तो अगर आपको लगता है कि lifestyle से ठीक नहीं हो रहा है, आपको लग रहा कि diet से ठीक नहीं हो रहा है, आपने investigation कराएं और medicines लें, और आपको लगता है कि medicines से भी यह जो problem है, वो जैसा चाहिए, वैसा control नहीं हो रही है, तो आप अपने doctor से discuss करिए, कि इसके what are the alternative treatments और क्या चीज़ें available हैं, जिससे इस problem से मुझे permanent छुटकारा पाया जा सकता है, या दिलाया जा सकता है, अगर आप समझते हैं, कि doctor को कब consult करना चाहिए, acid reflux में, इस area को समझने में, ये video help करता है, जरूर शेयर करें, मैं Dr. V.K. Mishra, from guest to liver hospital, स्वरुप टंगर कानपूर Thank you very much.